हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Allahabad study में। आज हम आपको पेपर में जो जूनियर इंजीनियर UPSSSC के माध्यम से 2016 और 2018 में वैकेंसी निकली थी, उसके लिए कुछ अपडेट पेपर में आया है। उस संबंध में आपको हम इस वीडियो पर डिटेल से बताएँगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, लिखा हुआ कि आवेदन लेकर इंजीनियरों की भर्ती करना भूला आयोग। करा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी इंजीनियरों के रिक्त पदों को भरने के लिए आवेदन लेकर भर्ती कराना भूल गया है। इससे आवेदकों के अलावा कार्यरत अभियंताओं में काम के बढ़ते बोझ से नाराजगी बढ़ रही है। दरअसल आयोग ने सपा शासन में वर्ष 2016 में जूनियर इंजीनियर के चार सौ नवासी रिक्त पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे थे। वहीं भाजपा सरकार ने 2018 में चौदह सौ सतहत्तर पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए। आयोग दोनों ही भर्तियों के लिए आवेदन लेकर बैठ गया और लिखित परीक्षा व आगे की कार्रवाई नहीं बढ़ाई। बताया जा रहा है कि जूनियर इंजीनियरों की कमी से जहाँ विकास कार्य प्रभावित हो रहे हैं, वहीं चयन में देरी से आवेदकों में जबरदस्त नाराजगी है। इसके अलावा कम संख्या में सेवारत जूनियर इंजीनियर पर कार्यों का अत्यधिक दबाव बढ़ रहा है, जिससे वे मानसिक व शारीरिक बीमारियों से ग्रसित हो रहे हैं। 2016 व 18 में निकली थी भर्तियाँ, परीक्षा अब तक नहीं। आवेदकों और काम के बोझ से परेशान इंजीनियरों में नाराजगी। सीएम को लिखा पत्र। उत्तर प्रदेश डिप्लोमा इंजीनियर महासंघ के प्रांतीय अध्यक्ष राकेश कुमार त्यागी ने दोनों लंबित भर्तियों के संबंध में मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तथा अपर मुख्य सचिव नियुक्ति कार्मिक को पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने कहा है कि आयोग के अधिकारी इन विज्ञापनों में आर्थिक आधार पर आरक्षण की व्यवस्था के संबंध में शासन से मार्गदर्शन मांगने की बात कर रहे हैं, जो अब तक प्राप्त नहीं हुआ है। उन्होंने शासन से जल्द आयोग को मार्गदर्शन उपलब्ध कराने का आग्रह भी किया। इन पदों की भी परीक्षा का इंतजार। सम्मिलित तकनीकी सेवा सामान्य चयन 2016 के तहत दो सौ बानवे, मंडी परिषद संयुक्त संवर्ग परीक्षा 2018 के तहत 16 पदों पर भर्ती अटकी हुई है।